तो स्टार्ट करते हैं वीडियो नंबर सेवन्थ हमारा जो की टॉप 500 वन लाइनर्स हम डिसकस कर रहे हैं जन्र नौलेज के फॉर ACC एक्जैम जो की आपको पता है टोटल 500 जो वन लाइनर्स हम लोग यहां पर डिसकस करेंगे यह बहुत सारे इन में से प्रीवेस ACC एक्जैम म जन्र नौलेज पॉशन में आपको बहुत है ठीक है और बाकी अगर आपको इस जो पीडिएफ नोट्स जो इसके चाहिए होंगे अगर जन्र नौलेज के तो फॉर्ट यह फॉर्ट यह फॉर्ट डॉन्लोड एसी सी डिफेंस अकेडमी अप्लिकेशन फॉंद प्लेस्टोर तो हमने जैसे कवर कर लिये थे 240 सक कोशन तो 241 कोशन हमारा यहां पे रहेगा तो मैंडमसी ने कहा जाता है ठीक है उसके बाद यह आ गया हिस्ट्री से एलेटेड कोशन आपको देखने को चंगेज खान इन्वेडिड इंडिया दिरिंग दरीन आफ विच स्लेव उस टाइम पर उनके टाइम पर चंगेज खान ने इन्वेड करा था इंडिया को ठीक है दा गवर्नर जैनल ऑफ इंडिया हूँ वाज फेमस फार सती रिफॉर्म तो सती पर था जो की बारत में प्राचीन जो टाइम था उस टाइम पर चली आ रही थी तो इसको जो था सती जो लाए थे तो यह गवर्नर जैनल उस टाइम पे थे लॉर्ड विलियम बैंटिक उनके द्वारा लाए गए थे ठीक है उसके बाद रिट यूज तो कंट्रोल एक्जिकुटिटिव एक्शन इन दे एरियास आफ मेकिंग एपॉइंट्मेंट्स तू पब्लिक ऑफिस यहां पर भी आपको पता चाहिए विकाशन आपको रिट से मिलेगा ही वहां पर एक्जाब में ठीक है रिटावन गार्डन जो है आपको मैसूर में दिखेगा जो की करनाटक स्टेट में सिच्टेट है ठीक है उसके बाद मैक्सिमम स्टेंथ आफ राज्य सभा इस तो मैक्सिमम स्टेंथ जो राज्य सभा की कितनी होती है डाइस होती है यह इसी जी एक्जैम में पूछा भी गया तो मैंसे स्टार मार्ग कर रहा हूं आप लोगों के लिए होप टास्क है कि मुझे बताएं कि मैक्सिमम स्टेंथ आफ जो लोग सभा होता है वो कितनी होती है ठ के बाद दे नॉमिनेटेड मेंबर्स आफ राज्य सभा डू नार्ट पार्टिस्पेट इन दा इलेक्शन अफ प्रेजिडेंट अफ इंडिया टू और फॉल्स तो यह डेफिनिटली टू है विकॉज नॉमिनेटेड नॉमिनेटेड मेंबर्स जो कि मैंने प्रिविएस वीड लिट्रेचर में मतलब इनकी महरात हासिल थे इनको ठीक है फूबाद इंडिया फर्स्ट इंडियन सिविल सर्विसिज ऑफिस ऑफिसर तो बहुत इंपोर्टन कोशन है बहुत बार पूछा भी गया इस एक्जाम में तो यह थे सतेंदर नास टेग और ची ठीक है उसके करता है तो इसे नेटवर्क को कहते हैं हम गोल्डन ट्राइंगल विकॉज यह हमारी मेटर सीटीज हैं बहुत सारा मतलब जो कैपिटलीजम जो हमारा यहां से मतलब मनी रोटेशन एकॉनमी को बूस्ट इन चार सीटीज से बहुत जादा मिलता है ठीक है वेरीज दे हैड़ कोर्टर मिलेंगे और यह बैसिकली कोशन आने के चांसी इसलिए का जो रोल काफी था इसमें रश्या को बाहर करने में करनसी के लिए ठीक है जब सेंक्शन करें थे वेस्टन वर्ल्ड ने और यूएस ने उसके बाद वेंडिट दा इलेवंट फाइव यह प्लैन पिरिड यह प्लैन पिरिड जो था एकॉनमी में वह एंड हुआ था बैसिकली यह मैं आपको एक ओवर्विव दे देता हूं फाइव यह प्लैन क्या होता है जब हमारा देश अजाद हुआ था तो एड़ टाइम फाइव यह प्लैन जो होते हैं मतलब टाइम टू टाइम हमारे सब्सक्राइब बाद चीफ रेगुलेटर आफ कमुनिटी एक्सचेंज इंडिया इसका रेगुलेटर ठीक है रिंजिट इस दा करंशिया विच कंट्री तो इंडिया इंडोनेशिया की जो है करंशी है रिंजिट विच सल्तान रिसीव ए रोब आफ ओनर फ्रॉम दा तो यह है इस तुमिश जो कि हमने प्रिवेश स्लाइड में भी पढ़ा था ठीक है उसके बाद हैविएस नैचरली अक्रिंग एलिमेंट इस तो सबसे ज्यादा रैचरली अक्रिंट होता है यूरेनियम उसके बाद अमंग रेडियम प्लूटोनियम जिर्कोनियम एन यूरे इनने कट ओफ रिवर मेंडर इस कॉल्ट तो आक्स बोल लेक कहा जाता है बाकी आप देख सकते हैं यहां पे आपकी जीके की तैयरी तो हो रही है और बाकी अगर आप अच्छे सब्जेक्ट से सभी सब्जेक्स की तैयरी करना चाहते हैं तो उसके लिए भी आपका निया ब आपको टू दर पॉइंट उन से पढ़ाई करवाई जाएगी बाहर से आपको कुछ भी पढ़ने की जूरुत नहीं है शोर शॉर्ट नोट्स के साथ शोर शॉर्ट रिकॉर्ड वीडियो लेक्शर आपको मिलेंगे बिकाज हमें पता है कि आपको टाइमिंग के दिक्कत रह आपको जैसे मैं बता रहूँ इस कोर्स में आपको पार्सनली लाइफ क्लासिज भी दी जाएंगी डेली रात में नो बज़े से ग्यारा मज़े वो इसलिए विकाज़ आगर आपको कोई डाउट आता है तो आप डिरेक्ली अपने टीचर्स को भी पूछ पाएंगे और इन महीना मैनत करनी पड़ेगी डेड़ महीना जो हम पढ़ाएंगे वो चीज़ें आपको कवर करनी पड़ेंगी उसके बाहर आपको कुछ भी एफट देने की जरूरत नहीं है बस ये डेड़ महीना आप एसी सी डिफेंस अकैडमी के साथ में काम कर लो बाकी आप उमर बर के लिए खुद आप अपनी फैमिली को प्राउट फील कर वाओगे खुद प्राउट फील करोगे और अपना जो गोल है उसे अचीव करने में बहुत असानी आपकी हो जाएगी तो बाकी डेटेल्स के लिए या परसनल काउंसलिंग के लिए गाइडेंस के लिए या कोर्स जो नोन एज तो यूट्रीपिशन इसे कहा जाता है उसके बाद में विच इस द लीडिंग स्टेट इन इंडिया इन शिप ब्रेकिंग इंडस्ट्री तो डेफिनिटली हमारा जो कोस्टल रीजन है वो सबसे ज़्यादा है गुजराथ स्टेट का तो डेफिनिटली ये इसका और आपको शिपडरीकिंग सेंडस्ट्री सबसे ज़्यादा कहा मिलेगी गुजरात में ही मिलेगी उसके बाद मौडरीटर ओर यूजल करते हैं शियु अबाक्यकर्वागा अ बाद और मुझे यह बता है कि statue of unity जो हमाने गुजरात में बना है उसमें कौन सी Indian personality है ठीक है किस personality के उपर वो बनाया गया फिर wilting of plants occur due to excessive transportation होता है उसके बाद which is the principal source of information on Ashoka's campaign against Kalinga तो रॉक एडिट जो था नमबर यहां पे ठत्रिंड ओ था ज्यादा source of information at that point of time उसका quarter line इस था imaginary line joining the joining places of equal elevation the instrument used to study the behavior of a vibrating string is sonometer तो basically instruments related questions आपको हर बार देखने को मिल जाएंगे तो मैं आपको यह सजेस्ट करूंगा जितने भी ज़्यादा इंस्टुमेंट से related questions बनते हैं please cover them so that कि आपको exam में वहां पे असानी से आप cover कर पाएं दगांदारा आर्ट flourished under the rule of questionnaire तो यह बैसिकली जादातर question जो वाइन नाइस में हैं आपको history medieval history से related देखने वो मिल जाएंगे ठीक है which company became the first first list IT firm to cross one billion turnover है तो यह है इंडिया का जिसने नाव रोशन करा है इंफोसिस कंपनी ठीक है उसके बाद which parts of the poppy plant is used for the extraction of opium तो opium जो कि drugs की खेती होती है तो उसमें flowers का यूज होता है ठीक है और ज्यादा तर यह opium की खेतिया को अफगानिस्तान में मिलेगी देखने को the decan educational society was founded by तो यह जो decan educational society था अम जी राना डेजी ने फोंड करी थी he was from महाराश्चा उसके बाद black hole is an invisible area in outer space with gravity so strong that light cannot get out of it this property is due to the very high density है जो black hole है ना उसकी density बहुत जो भी चीज उसमें आती है इसके बाद at which stage does the silkworm yield the fiber of commerce तो प्यूपा पह होता है वाज़ फांडर आफ अभी नवा बारत सुसाइटी सिक्र सुसाइटी आफ रिवुलेशनरी तो वीडी सरवाकर जी थे इसके founder endoscopy a techniques which refer to the examination of inside of a human body is based on the phenomenon तो basically आपने देखा होगा जब भी पेट की किसी को बिमारी होती है at that time उनकी endoscopy होती है पेट का अंदर का देखने के लिए तो कैसे वह एक इस फिनामेन पर यह बेस्ट रहती है it is based on total internal reflection जो की आपने optics chapter में पड़ा होगा है ना वहाँ पे बतलब light rays एक जगह से दूसी जगह फॉल होती है और we get to have the view of the whole region उसके बाद before joining India as a state goa was under the administrative control of तो यह था Portuguese के अडर तो आप मुझे comment box में बताएं कि Portuguese मैं आपको इतना बता देता हूँ कि 1947 में Portuguese नहीं गए थे उसके बाद गए थे तो किस साल में Portuguese यहां से गए थे and a core fact आपको मैं बता दूँ कि Portuguese ही ऐसे European थे जो कि इंडिया में सबसे पहले आये थे और सबसे last में गए थे Britishers तो फिर भी बाद में आये और गे भी पहले थे याद रखना है ठीक है total expenditure of the government minus revenue receipts minus loans and other capital receipts is called the fiscal deficit इसे कहा जाता है in human body blood temperature sorry blood pressure is controlled by तो यह thyroid आपने सुना होगा बहुत बार जो इनको BP वगएरा के problem होती है उनका thyroid check भी होता है तो यह thyroid gland के थूँ जो है control करा जाता है आपका blood pressure तो बाकी मैं बता दूँ जो अबी आपके लिए लिमिटेट सीट्स है इस बैच में जो की आपका अपसर बनने का सपना पूरा है उसे करने में आपको help out करेंगे यहां पे इस बैच में तो आप जैसे इस बैच में जोइन करते हैं तो आपको पूरे short short notes मिलेंगे और एक और चीज मैं बता दूँ अभी weekend पे application पे extra 20% discount चल रहा है जिसके लिए आपको weekend 20 का coupon code apply करना है with that आपको बहुत ही minimal price पे यह courses मिल जाएंगे at this point of time और जो की आपको इसमें course में पूरे PDF notes, recorded lectures, live classes, mock tests, सब कुछ included रहेगा और यहां फिर आप अगर directly course join करना चाहे तो you can download ACC Defense Academy application from the play store courses में जाके आप enroll कर सकते हैं 130 course कोई भी यहां फिर further details के लिए आप हमें WhatsApp करें 812745966 पे यहां फिर अगर आप चाहते हैं कि आप अपनी units में यहां अपने गर के address पे booklets मंगवाना चाहते हैं जो कि new edition की booklets हैं जिसमें कि आपको last six months के current affairs भी included रहेंगे जो कि updated वाली booklets है तो यह booklets जो हैं इनकी details के लिए order place करने के लिए आप हमें प्लीज बट्साइब करें 812745966 पे और बाकी इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें and if you definitely feel के आपको काफी help और यह इस इस exam में तो इस YouTube चैनल को subscribe करें सो देट की in future भी हम इसी तरह से आपके लिए useful content लेते आएं and in turn we will help you to crack this ACC examination thank you so much for watching